नमस्कार साथियों, आज आपके सामने में जो पेपर लेकर आया हूँ यह तीसरा पेपर है। मैंने पहले आपको सेकेंड ईयर के electrician_theory के दो पेपर करवा दिए हैं। आज का जो यह पेपर है यह तीसरे नंबर का पेपर है। आपको मैं बता दूँ कि जितने भी बच्चे एग्ज़ाम में बैठे थे सभी बच्चों के पेपर अलग-अलग आए हैं। ये आपके सामने आंसर की है प्रत्येक बच्चे की। तो आप जब इनको देखोगे तो खुद समझ पाओगे कि किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए थे। अगर आप पिछले वो जो दो पेपर मैंने करवाए हैं, आंसर की जो मैंने करवाई हैं, उनको देखोगे तो आप समझ पाओगे कि तीनों जो पेपर हैं वह मैच नहीं खा रहे हैं, तीनों सेम नहीं है। क्यों? क्योंकि सभी जितने भी स्टूडेंट क्ला-, एग्ज़ाम देने के लिए बैठे हैं तो कंप्यूटर पर जितने बैठे हैं उनके सभी के अलग-अलग पेपर हैं। तो उम्मीद है कि आपका जो cbt exam होगा उसमें भी इसी तरीके का आपको पेपर देखने को मिल सकता है। ठीक है, इसलिए ये सोच के मत जाना कि आपके नज़दीक में जो बेटा है वह अपन को बता देगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है, क्योंकि सभी के पेपर क्या आ रहे हैं, अलग-अलग पेपर आ रहे हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि क्या यह हमारे लिए क्लास फ़ायदेमंद है क्या, तो मैं आपको बता दूं क्लियरली कि यह क्लास कौन-कौन स्टूडेंट देख सकते हैं। तो जो वर्तमान में या तो सेकेंड ईयर में होंगे, ट्रेड कौन से, electrician, electrician ट्रेड वाले स्टूडेंट जो कि वर्तमान में सेकेंड ईयर में होंगे वह इस क्लास को देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर कोई ऐसे स्टूडेंट है जिनके सेकेंड ईयर में बैक आ गई हैं, ठीक है, जिनके सेकेंड ईयर में electrician_theory में अगर बैक हैं तो वह भी इस क्लास को देख सकता है। ठीक है, तो अब आपके कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए। ये 10 जुलाई 2023 को जो एग्ज़ाम हुआ था तीन वाले शिफ्ट में, वही यह पेपर है, तो ध्यानपूर्वक इसको ज़रूर देखना। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस नंबर एक से। क्वेश्चंस लगभग ज़्यादातर क्वेश्चंस nimi की पीडीएफ से ही आ रहे हैं, तो आपको पढ़ना क्या है, nimi की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, हमने पूरी पीडीएफ को अच्छी तरीके से हल करवा रखा है, तो आप वीडियो के थ्रू पूरी पीडीएफ को याद कर सकते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ आपको playlist का लिंक मिल जाएगा। साथ ही ये जो पेपर्स हैं यह आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है playlist का, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर आपके सामने एक जो कि है डीसी श्रृंखला यानी कि डीसी सीरीज मोटर की फील्ड वाइंडिंग मोटी तार के साथ वाउंड क्यों, यानी कि जो डीसी श्रृंखला मोटर होती है उसकी जो फील्ड वाइंडिंग होती है वह मोटे तार की बनाई जाती है। तो उसको मोटे तार की बनाने का कारण क्या है, तो वह क्या करती है, लोड करंट को ले जाती है। लोड करंट को ले जाने के कारण उसको क्या करता है कि उसकी जो वाइंडिंग है उसको मोटे तार की बनाई जाती है, ये ध्यान रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने जो कि है आई ई यानी कि इंडियन इलेक्ट्रिसिटी के नियमों के अनुसार मध्यम वोल्टेज घरेलू इंस्टॉलेशन सॉरी घरेलू इंस्टॉलेशन में किन्हीं दो चालकों के बीच इंसुलेशन प्रतिरोध क्या है? तो इंसुलेशन प्रतिरोध की जब भी आपसे पूछ लेना, क्वेश्चन कितना भी बड़ा हो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इंसुलेशन प्रतिरोध का जब भी मान पूछ लेना तो एक मेगा ओम से अधिक होता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। एक मेगा ओम से अधिक होता है और ये किससे मापा जाता है? तो मेगर के द्वारा मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, वाइंडिंग का नाम क्या है? आपके सामने वाइंडिंग दी गई है, इस वाइंडिंग का नाम पूछा है, वाइंडिंग का नाम क्या है? तो यह तिरछी वाइंडिंग है। कौन सी वाइंडिंग है? तिरछी वाइंडिंग इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कन्वर्टर का नाम क्या है? यह जो कन्वर्टर है ना, थ्री फेज वाला कन्वर्टर है। यहाँ से थ्री फेज सप्लाई इसके अंदर दी जाती है। यहाँ पर छः डायोड लगे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः, जिसको क्या करता है, थ्री फेज सप्लाई को यह डीसी सप्लाई में परिवर्तित करता है। रेक्टिफायर है यह, ठीक है, थ्री फेज रेक्टिफायर है। ध्यान रखना, सिलिकॉन नियंत्रण दिष्टकारी इसको कहा जाएगा। यहाँ पर वेरिएस्टर लगा होता है, ठीक है, तो इसको सिलिकॉन नियंत्रण यानी कि एस सी आर इसको कहा जाएगा। एस सी आर का फुल फॉर्म होता है सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, ये आप ध्यान रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? बहुत ही सिंपल सा और पहला ही nimi की पीडीएफ का क्वेश्चन है, तो याद आपको करना ही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका नाम पूछा है इस वाले भाग का, तो ये भाग कौन सा है? तो ये राइजर है। वैसे ये पूरा जो भाग है ना, ये क्या है? कम्यूटेटर है। ध्यान रखना, पूरा जो भाग है इसको क्या कहेंगे अपन? कम्यूटेटर कहेंगे। और ये पीछे वाला जो एक्स भाग का नाम पूछा है ना, तो इसको कहा जाएगा राइजर। तो ये क्या है? कम्यूटेटर राइजर इसको कहा जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना, कम्यूटेटर राइजर आपका कंप्लीटली यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, चार बिंदु स्टार्टर में होल्डिंग कॉयल से जुड़े प्रतिरोध का उद्देश्य क्या है? तो होल्डिंग कॉयल के साथ जो प्रतिरोध जुड़ा होता है उसका उद्देश्य पूछा है, तो वह एनवीसी में धारा सीमा, ठीक है, यानी कि limit current in NVC. NVC का पूरा नाम क्या होता है? तो नो वोल्ट कॉयल होता है, ये भी आप ध्यान रखना साथ ही साथ। तो ये एनवीसी के अंदर जो धारा होती है ना, उसको लिमिट में रखता है ताकि एनवीसी की जो वाइंडिंग है वह जले ना, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके सामने, निरंतर गति ड्राइव के लिए किस प्रकार की डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए डीसी शंट मोटर का उपयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन से स्वचालित वोल्टेज स्टेबलाइजर के लिए किस फीडबैक नेटवर्क का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए वोल्टेज डिवाइडर नेटवर्क का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन अगला है, दो पोल 50 हर्ट्ज अल्टरनेटर के आर पी एस में गति की गणना करें। देखिए आर पी एस का मतलब होता है रोटर पर सेकंड, है ना। पहले अपन रोटर पर मिनट निकालेंगे क्योंकि अपने पास जो फॉर्मूला है रोटर पर मिनट वाला है, ठीक है। तो कैसे निकालते हैं, यानी कि अपन को गति निकालना है तो गति कैसे निकालते हैं, एन बराबर होता है 120 इंटू एफ बटा पी। अब यहाँ पर 120 लिखेंगे इंटू एफ यानी क्या होता है, फ्रीक्वेंसी होता है, तो फ्रीक्वेंसी अपन को 50 हर्ट्ज दिया है तो यहाँ पर 50 लिख देंगे, ठीक है, बटा पी कितना है अपने पास, 2 है। अब इसको हल करेंगे, 2 से काटेंगे 60 को, कलर चेंज कर देते हैं ताकि कंफ्यूजन ना रहे। 2 से काटेंगे 120 को तो कितनी बार कटेगा, 60 बार। अब 60 को गुणा करेंगे अपन 50 से तो क्या आ जाएगा, 3000 आ जाएगा, ठीक है। ये जो 3000 आया है ना, ये क्या आया है, तो यह आया है राउंड पर मिनट में, क्योंकि ये फॉर्मूला जो आंसर निकालेगा राउंड पर मिनट में निकालेगा, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है राउंड पर सेकंड। अब राउंड पर सेकंड पूछा गया है ना, तो राउंड पर सेकंड के लिए अपन क्या करेंगे, तो इसके लिए अपन 60 का भाग देंगे, क्योंकि एक मिनट में 60 सेकंड होता है, तो अपन 60 का भाग देंगे, क्योंकि अपन को सेकंड में बदलना है तो किससे भाग देंगे, 60 से। तो ये 0 से 0 कट जाएगा, 0 से 0 कट जाएगा और 300 कटेगा 6 से कितनी बार, तो 50 बार कटेगा। क्या आंसर आ जाएगा अपना यहाँ पर, 50 कंप्लीटली सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, नहीं आया तो रिवाइज कर कर जरूर देख लेना, समझ में आ जाएगा। तीन कला प्रेरणा मोटर की किस गति को तुल्यकालिक गति कहा जाता है, तो चुंबकीय क्षेत्र की गति को घुमाते हुए को कहा जाता है, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सबमर्सिबल पंपों को रिवाइंड करने के लिए किस प्रकार की वाइंडिंग तार का उपयोग किया जाता है, तो इसके लिए सुपर इनेमल्ड कॉपर वायर होता है, जो कि पीवीसी कवर कॉपर वायर होता है, ठीक है, पीवीसी कवर तांबे के तार, ठीक है। सुपर इनेमल्ड नहीं होता है। सुपर इनेमल्ड जो होता है बाहरी मोटरों में होता है, यह मोटर पानी में डूबी होती है। सबमर्सिबल पंप जो होता है यह पानी के अंदर डूबा होता है, ठीक है। जो पानी के अंदर मोटरें डूबी होती हैं उनके अंदर पीवीसी कवर तांबे के तार लगाए जाते हैं, लेकिन जो मोटरें पानी से बाहर होती है, जैसे कि आपके घर में जो नल का पानी आता है जिसके लिए आप मोटर लगाते हो, उसमें सुपर एनेमल्ड कॉपर वायर होता है, ठीक है। तो दोनों का कन्फ्यूजन निकाल देना। पंखे में भी सुपर एनेमल्ड कॉपर वायर लगा होता है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? तो डीसी जनरेटर को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? तो अवशिष्ट चुंबकत्व की रक्षा करने के लिए। ठीक है, अगर आप उल्टी दिशा में चलाओगे ना तो चुंबक जो होता है अवशिष्ट चुंबकत्व वह क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिच कारक की गणना करने का सूत्र क्या है? पिच कारक की गणना करने का सूत्र आपके सामने है, वाइंडिंग पिच बटा पोल पिच। ठीक है, ध्यान रखना, वाइंडिंग पिच बटा पोल पिच। ये क्वेश्चंस आपको कंफ्यूजन करते हैं, इसलिए इनको अच्छे से याद रखना। अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल पैनल वायरिंग में प्रयुक्त गौण का क्या नाम है, यह क्या है? यह क्या होता है, मान लो कोई भी उपकरण है, है ना, उसमें जो सप्लाई की जो लीड निकलती है, सप्लाई की केबल जो निकलती है, जहाँ से वो निकलती है वहाँ पर इस तरीके का लगाया जाता है। या आपके घर के बाहर जो एनर्जी मीटर लगे हुए हैं, जो रीडिंग देते हैं, उनमें जहाँ से केबलें निकल रही हैं वहाँ पर इसको लगाया जाता है। तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको ग्रोमेट कहते हैं, ये ध्यान रखना। यह जो केबल को छिलने से बचाता है, ठीक है, केबल को छिलने से यह बचाता है, ग्रोमेट इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, तीन कला प्रेरण मोटर की गति नियंत्रण विधि क्या है? तो यह जो विधि है कैस्केड विधि है, ये ध्यान रखना। क्या कहेंगे इसको? कैस्केड विधि कहेंगे, कैस्केड संचालन विधि इसको कहा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, लाइन समाप्ति पर कोने के खंभे के लिए किस प्रकार के लाइन इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है? तो सेकल इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है। समझना है यहाँ पर, जैसे कि इधर से वायर आ रहा है और लास्ट खंभा बचा है, यानी कि लास्ट पोल है और ये वायर ओनली लास्ट यहीं तक ही है। तो इस जगह आगे, अब यहाँ से आगे कोई भी वायर नहीं जा रहा है, तो यहाँ पर जो लास्ट जो यहाँ पर इंसुलेटर लगा होगा ना, वह सेकल इंसुलेटर लगा होगा, ये ध्यान रखना। लास्ट सिचुएशन में सेकल लगा होता है, लेकिन अगर आगे भी वायर जा रहा है, आगे भी अगर वायर जा रहा है तो यहाँ पर पिन इंसुलेटर लगाया जाता है। स्टे इंसुलेटर कहाँ लगा होता है? तो इस खंभे पर जो इस तरीके से तिरछा वायर लगा होता है, जो इसको सपोर्टिंग वायर, वहाँ लगा होता है स्टे वायर, स्टे इंसुलेटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन से वी एफ ड्राइव में आई जी बी टी क्या है? आई जी बी टी को क्या कहा जाता है? तो इन्वर्टर स्विचिंग डिवाइस कहा जाता है, इन्वर्टर स्विचिंग डिवाइस उसको कहा जाता है, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, किस सर्किट में लिमिट स्विच का उपयोग किया जाता है? तो लिमिट स्विच का उपयोग लिफ्ट सर्किट में किया जाता है। लिफ्ट सर्किट में किसका उपयोग किया जाता है? लिमिट स्विच का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीसी मोटर को संचालित करने के लिए आर्मेचर सर्किट में कार्बन कंपोजिशन ब्रश की आवश्यकता क्यों होती है? तो कम्यूटेटर खंड में स्पार्क कम करने के लिए किया जाता है, ध्यान रखना इसका उपयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ओ एच यानी कि over high tension high tension line में उपयोग किए जाने वाले इंसुलेटर का क्या नाम है? जो वो अंतिम जगह जो इंसुलेटर का उपयोग किया जा रहा था ना, वही इंसुलेटर है, इसके बाद में कोई केबल नहीं जाती। तो ये कौन सा इंसुलेटर है? सेकल इंसुलेटर है। ठीक है, इसी को ही क्या कहेंगे अपन? सेकल इंसुलेटर कहेंगे, ये ध्यान रखना। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बड़ी क्षमता के डीसी जनरेटर योग बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए रोल्ड स्टील का उपयोग किया जाता है। रोल्ड स्टील किसका उपयोग किया जाता है? रोल्ड स्टील का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यदि एक अल्टरनेटर से लोड हटा यदि एक अल्टरनेटर से लोड हटा दिया जाता है तो वोल्टेज 480 वोल्ट से 660 वोल्ट तक बढ़ जाता है। वोल्टेज विनियमन प्रतिशत में गणना कीजिए। लोड हटाने पर 480 से 660 हो गया, तो ये वोल्टेज जो रेगुलेशन हुआ इसके प्रतिशत की गणना करनी है। तो इसके लिए जो फॉर्मूला है, तो देखिए वहाँ पर सिस्टम क्या हो रहा है कि फुल लोड पर 480 वोल्टेज था, जब लोड हटाया तो 660 वोल्ट हो गया। ठीक है, तो इसमें वोल्टेज नियमन ज्ञात करना है। बहुत ही बेसिक सा फॉर्मूला है, सीधा सा फॉर्मूला है, ध्यान रखना। वी एन एल यानी कि no load voltage minus full load voltage बटा फुल लोड वोल्टेज इनटू अपन को परसेंट में निकालना है तो सोच से अपन क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। अब मान रख देते हैं, तो देखिए नो लोड पर कितना वोल्टेज है तो 660 है माइनस और फुल लोड पर कितना है तो 480 है, बटा में वापस से अपन 480 रख देंगे और इंटू क्या कर देंगे अपन 100 से कर देंगे। हल करेंगे इसको तो 660 में से 480 घटाएंगे तो कितना आएगा, 0 8 और 1, 180 आ जाएगा। अब 180 जो है बट्टा क्या करेंगे, 480 हो जाएगा इंटू 100। अब इसको हल करते हैं, इस जीरो से जीरो कट जाएगी, ये 6 से कटेगा 3 बार और यहाँ पर जीरो लग जाएगा, और ये 6 से कटेगा कितनी बार, 8 बार, है ना। अब ये 10 को 30 से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 300 हो जाएगा बटा 8। अब इसका भाग दे देते हैं, तीन अटे चौबीस, बचेगा क्या, छः बच गया ना, साठ हो गया, सात अटे छप्पन, बच गया कितना, चार, है ना। तो अब पाँच अटे चालीस होता है, तो यहाँ पर क्या जाएगा, सैंतीस पॉइंट पाँच आ गया। सैंतीस पॉइंट पाँच आपका यहाँ पर कम्प्लीटली सही आंसर होगा। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आपके सामने जो कि है, क्वेश्चंस क्या है ध्यानपूर्वक देखना। क्वेश्चन है वाइंडिंग प्रक्रिया में वेजेज के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो वेजेज के रूप में जो मोटर होती है ना, उनमें वेज लगाया जाता है ताकि वाइंडिंग बाहर ना निकल जाए। जहाँ वाइंडिंग की जाती है स्लोटों के अंदर, उनके ऊपर वेज लगाए जाते हैं, बांस की डंडियाँ लगाई जाती हैं। तो किसकी डंडियाँ लगाई जाती हैं? बांस की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एसी तीन कला प्रेरण मोटर की तुल्यकालिक गति ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो तुल्यकालिक गति ज्ञात करने का अभी अपन ने इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन किया था जिसमें अपन ने एन ज्ञात किया था, तो वही फॉर्मूला है, सिंक्रोनस स्पीड बराबर 120 एफ यानी कि फ्रीक्वेंसी बटा पी यानी कि पोल, ठीक है। याद रखना फॉर्मूला बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, दो बार क्वेश्चन आ चुका है। अगला क्वेश्चन है चरणबद्ध वोल्टेज स्टेबलाइजर में कौन सा विद्युत उपकरण वोल्टेज को सक्रिय कर रहा है? तो ऑटो स्टेट, इसको क्या कहेंगे अपन? ऑटो स्टेट कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अपन ने 25 क्वेश्चंस कर लिए हैं इस क्लास में। नेक्स्ट क्लास में फिर हाजिर होंगे और इससे आगे वाले जो 25 क्वेश्चंस रहेंगे वो करने की अपन पूरी पूरी कोशिश करेंगे। उसमें आपको वर्कशॉप कैलकुलेशंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग के क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपके थ्योरी के ओनली 38 क्वेश्चंस आते हैं, बाकी छः छः क्वेश्चंस वर्कशॉप कैलकुलेशंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग के आते हैं, तो वो भी अपन उसी क्लास में कर लेंगे। फिर उसके बाद में जो क्लास आएगी उसमें अपन Employeeabilty स्किल्स के क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो लगातार आप बने रहिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब अवश्य कर लेना, और अगर आपने WhatsApp channel को ज्वाइन नहीं किया है तो कर लेना, क्योंकि हम वहीं पर ही लिंक प्रोवाइड करवाते हैं, तो वहाँ से आपको डायरेक्टली लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप वीडियो तक पहुँच पाएंगे, ठीक है। तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना, साथ ही Telegram channel को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि pdf वहीं पर ही आपको मिलेगी, ठीक है। धन्यवाद।